Hello students, studyhackswithmahak channel में आप सभी का स्वागत है। जैसे इसे प्रीवियस वीडियो में हमने कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ अ system किया था, नेक्स्ट वीडियो में आज हम करने जा रहे हैं types of system. Types of system क्या होते हैं? मतलब जो system होता है जिसके अंदर स्मॉल स्मॉल components या सब systems होते हैं, उसे हम क्या कहेंगे, उसके टाइप्स क्या हैं और कैसे उसको डिस्क्राइब करना है। तो सबसे फर्स्ट टाइप जो इसका आता है वो क्या आता है system का? सबसे फर्स्ट टाइप है physical system. अब कोई physical system क्या होता है? These are the tangible entities that may be the static or the dynamic in operation. For the example, a part of a computer center, the desk, the chair, the facilities, operations on the computer, they are the static. वो क्या कह रहा है कि physical system का मतलब होता है ऐसा system जिसे हम टच कर सके। टेंजेबल का मतलब होता है टचेबल, जिसे हम टच कर सकें, सी कर सकें, फील कर सकें, उसे हम बोलते हैं system. अब physical system आप क्या ले सकते हो? कंप्यूटर system है, वो एग्जाम्पल हो सकता है physical system का। लेकिन physical system में भी क्या है, टू कैटेगरीज है। सबसे फर्स्ट पॉइंट तो इसका यही है कि ये टेंजेबल एंटिटी है। एंटिटी मीन्स कोई भी ऑब्जेक्ट, कोई भी एंटिटी हो सकती है वो। और दूसरा मेन पॉइंट क्या है इसके अंदर कि वो टेंजेबल है। टेंजेबल मतलब जिसे हम टच कर सके। That can be the static और the dynamic in operation. Operation जब हम उस पर परफॉर्म कर रहे हैं तब हो सकता है वो स्टैटिक हो और हो सकता है कि वो डायनेमिक हो। स्टैटिक का मतलब होता है फिक्स्ड, जो अपनी जगह से हिले ना, फिक्स्ड है वो। और डायनेमिक का मतलब होता है चेंजेबल, जिसके अंदर चेंजेस आते रहे, जो चेंज आ रहे हैं वो उसे अडोप्ट भी कर रहा है। तो इसके अंदर आप कौन सा ले सकते हो एग्जाम्पल, जिसे आप टच कर सकते हो स्टैटिक हो, या फिर जिसे आप टच कर सकते हो वो डायनेमिक हो, क्या ले सकते हो एग्जाम्पल? देखो डायनेमिक में तो हम क्या कर सकते हैं, सिंपल सा एग्जाम्पल ले सकते हैं कंप्यूटर system का। कंप्यूटर system में क्या होता है, कंप्यूटर system है, कंप्यूटर है, उसमें डेस्कटॉप है, डेस्कटॉप के बाद चेयर होगी, कोई टेबल होगा, माउस है, कीबोर्ड है, मतलब उस system से रिलेटेड जितने भी एंटिटीज होंगी, जितने भी हमारे पास उसके एट्रीब्यूट्स होंगे, उसे हम सी भी कर सकते हैं और टच भी कर सकते हैं। तो ये तो हुआ डायनेमिक का एग्जाम्पल। अब एक कंप्यूटर system है तो क्या उसे हम चेंज नहीं कर सकते? कंप्यूटर system चेंज हो सकता है। अगर माउस खराब हो गया तो माउस भी चेंज हो सकता है, उसके लिए हमें पूरा system तो चेंज करने की नीड नहीं है। माउस खराब है तो हम सिर्फ माउस को चेंज करेंगे, कीबोर्ड खराब है तो हम सिर्फ कीबोर्ड को चेंज करेंगे, पूरा system थोड़े चेंज करेंगे। फिर अब क्या ले सकते हैं इसका दूसरा एग्जाम्पल, जिसमें हमने क्या देखना है, स्टैटिक। स्टैटिक में आप क्या देखोगे, स्टैटिक का मतलब फिक्स्ड, जो एक बार काम हो गया हो गया, उसको हम चेंज नहीं कर सकते। क्या एग्जाम्पल हो गया आप स्टैटिक में, एक कंप्यूटर system है, उसको बनाने के लिए कुछ ना कुछ प्रोग्रामिंग भी होगी। कुछ ऐसे systems हैं जिनकी प्रोग्रामिंग फिक्स्ड है, कुछ तो यूजर होता है वो प्रोग्रामिंग करे, कोडिंग करे, वो अपने लिए करता है, फाइल्स बनाता है। लेकिन जो यूजर डिपेंडेंट पहले से ही फाइल है उसे कौन यूज कर रहा है, प्रोग्रामर। जिसने कंप्यूटर system बनाया, विंडोज बनाया या जो भी ऑपरेटिंग system को यूज कर रहा है, वो क्या है, प्री रिटर्न प्रोग्राम्स हैं। तो स्टैटिक ऐसे होंगे क्योंकि उसे हम चेंज नहीं कर सकते। अब क्या ऑपरेटिंग system का जो कोडिंग है उसे खोल के हम चेंज करते हैं? नहीं करते, क्योंकि वो स्टैटिक है, वो चेंज हो भी नहीं सकता, वो सिर्फ उसी को पता है जिसने वो प्रोग्राम बनाया।
तो ये तो हो गए दो एग्जाम्पल, एक तो स्टैटिक के लिए और दूसरा डायनेमिक के लिए। Physical system में एक बार इसे रिवाइज कर लेते हैं। Physical system क्या होता है? जो टेंजेबल हो, एक ऐसी एंटिटी जो टेंजेबल हो, वो टू टाइप्स की हो, स्टैटिक और डायनेमिक। स्टैटिक में हमने एग्जाम्पल लिया प्रोग्राम का, प्री रिटन प्रोग्राम का, और डायनेमिक में हमने एग्जाम्पल लिया एक कंप्यूटर system का, जिसमें डेस्क है, चेयर है, टेबल, माउस, कीबोर्ड, कुछ भी हो सकता है। नेक्स्ट टाइप कौन सा आता है? नेक्स्ट टाइप है एब्स्ट्रैक्ट system. ये क्या होते हैं? These are the conceptual और द नॉन physical एंटिटी। ये एक ऐसा system होता है जो सिर्फ कंसेप्चुअल हो, कॉन्सेप्ट हो, लॉजिकल में ना हो, फिजिकली देख ना सके हम उसे, एक physical एंटिटी ना हो जिसे हम ना देख सकते हैं ना टच कर सकते हैं, वो सिर्फ माइंड में हो, एक ऐसा पिक्चर, ओनली पिक्चर की फॉर्म में कह सकते हो आप, जिसे हम देख तो रहे हैं, ठीक है, उसे टच नहीं कर सकते। फिर आता है इसका एग्जाम्पल। एग्जाम्पल में क्या दिया है इसने कि the abstract conceptualization of a physical situation, a model is a representation the real plan system, a model is used to visualization the relations. अब जैसे आपने देखा होगा कि गवर्नमेंट क्या करती है, अगर उसे कोई फ्लाईओवर बनवाना है, कोई फ्लाईओवर बनवाना है तो वो क्या करेंगे, सबसे पहले एक मॉडल तैयार करेंगे। वो रियल मॉडल तो नहीं होता, मॉडल ही होता है, एक डेमो मॉडल होता है, लेकिन वो बनता तो है, किसके बेस पे बनता है, कॉन्सेप्ट, कॉन्सेप्ट के बेस पे बनता है, इसलिए हम उसे कॉन्सेप्चुअल मॉडल बोल सकते हैं। कॉन्सेप्चुअली तो है क्योंकि उसे हम देख रहे हैं, ठीक है, समझ में भी आ रहा है, देख रहे हैं, लेकिन उसे हम टच तो नहीं कर सकते, वो मॉडल कैसा है। जैसे आप पीपीटीज बनाते हो उसके अंदर भी तो मॉडल्स होते हैं ना, मूवीज होती हैं, सॉन्ग्स होते हैं, उसे आप सिर्फ देख रहे हो, फील कर रहे हो, लेकिन टच तो नहीं कर सकते किसी स्क्रीन पर जाकर। तो ये आ जाते हैं एब्स्ट्रैक्ट system में कि जिसे क्या होते हैं, सिर्फ कॉन्सेप्चुअल होते हैं, इनका कॉन्सेप्ट होता है। कॉन्सेप्चुअल के साथ आप इसे सिर्फ लॉजिकल बोल सकते हो कि ये लॉजिकल तो होते हैं लेकिन physical नहीं होते। फिर नेक्स्ट कौन सा है टाइप? नेक्स्ट टाइप है ओपन system. अब ओपन system क्या होता है? It has, it has many interfaces with its environment. It interact across with the boundaries. It receives input from the that and the delivery output to that outside the world. It must be adapt to the changing demand of the user. अब कोई ओपन system का मतलब क्या होता है? एक ऐसा ओपन system जो, जो क्या कर सके, इंटरफेस कर सके एनवायरनमेंट के साथ। मतलब एक जो system है, कोई भी बिजनेस है, उसका अपना एक system है कि वो एक सिस्टमेटिक वे से काम करते हैं, अलग-अलग सबकी ड्यूटीज़ है, लेकिन उस ड्यूटीज़ से भी आगे उस एनवायरनमेंट के बाहर, उस बिल्डिंग के बाहर जाकर इंटरेक्ट करना, जैसे बायर्स आते हैं तो बायर्स के साथ इंटरेक्ट करना, इसे हम क्या बोल सकते हैं, ओपन system. क्योंकि कुछ ऐसे systems भी होते हैं जिनका अलग से ब्रांच होता है, वो बायर्स के साथ कनेक्ट करते हैं और प्रोडक्शन, मैन्युफैक्चरर्स, बाकी जितने भी डिपार्टमेंट्स हैं वो अलग होते हैं, तो वो ओपन system में नहीं आते। ओपन system में कौन आता है, जो बाहर के एनवायरनमेंट के साथ क्या करे, इंटरफेस कर सके। इसके अंदर क्या होता है, input लेता है ये बाहर से, आउटसाइड से, और बाहर ही क्या करता है, डिलीवर करता है output को आउटसाइड द वर्ल्ड में। It must be adopt changing demand to the user. Open system की एक सबसे बड़ी कैरेक्टरिस्टिक क्या है, कि जो यूजर की डिमांड आएगी वो उसके अकॉर्डिंग अपने system को चेंज कर लेता है। कैसे चेंज कर लेता है? देखो,
हमारे channel study hack with Mahak को लाइक, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर एंड सब्सक्राइब करें। अगर आपने सब्सक्राइब कर दिया है तो बाकी सभी डिवाइसेस से भी सब्सक्राइब करा सकते हैं, क्योंकि सब्सक्राइबर्स बहुत ज़रूरी हैं। Then comment करें।
एमएनसी है, उस एमएनसी में या फिर कोई भी ऐसी ब्रांच है जो क्या करती है, कोडिंग से सॉफ्टवेयर बना के देती है, और सॉफ्टवेयर बनाने के लिए वो किसी भी पर्टिकुलर लैंग्वेज का यूज़ करती है। जावा का यूज़ करती है, वो पाइथन का यूज़ करती है, सी, सी प्लस प्लस का यूज़ करती है। मतलब उनका फिक्स क्राइटेरिया है कि अगर तुम्हें सॉफ्टवेयर चाहिए तो हम इन चार लैंग्वेज में ही बना के देंगे, क्योंकि अलग से लैंग्वेज हमें नहीं आती, इन चार लैंग्वेज का हम यूज़ करेंगे। अब यूज़र को तो लैंग्वेज से कोई मतलब ही नहीं, उसको क्या चाहिए, उसको सिर्फ जी यू आई चाहिए, जिस अच्छे एक यूज़र इंटरफेस चाहिए जिससे वो इजीली इंटरेक्ट कर सके अपने system के साथ, बस इतना चाहिए उसको। तो उसको कोई मतलब नहीं कि बैक में कोडिंग क्या हो रही है, कैसे फंक्शन रन कर रहे हैं, कौन सी लैंग्वेज यूज़ हुई है, उसको कोई मतलब नहीं है उससे। लेकिन एक system की बात है, वो क्या कह रहा है, मैं तो सिर्फ ये चार लैंग्वेज ही है यही प्रेफर करूंगा, इसके आगे मैं लैंग्वेज नहीं आती हमें तो हम उसका system भी नहीं बना सकते, उस लैंग्वेज का यूज़ करके system नहीं बिल्ड कर सकते। और एक दूसरी तरफ है सेम वैसी एमएनसी, वो क्या कह रही है, आती तो मुझे भी ये चार लैंग्वेज है, लेकिन जो यूज़र आ रहा है वो खाली नहीं जाना चाहिए, उसके लिए चाहे उन्हें लैंग्वेज सीखनी पड़े, लेकिन वो क्या करेंगे, उससे सॉफ्टवेयर बना कर देंगे उस नई लैंग्वेज में जिससे उसमें चाहिए। वो होता है ओपन system. और जिसको सिर्फ चार लैंग्वेज आती है वो चार लैंग्वेज पे अटकना चाहते हैं, उससे आगे नहीं बढ़ना उन्हें, वो होता है क्लोज system. क्लोज system में पढ़ लेते हैं हम क्या होता है। It is the isolate from the environment influences. ये क्या होते हैं, आइसोलेट होते हैं एनवायरमेंट इन्फ्लुएंसेस से, मतलब जो भी एनवायरमेंट आके इंटरेक्ट करता है इनके साथ उसके अकॉर्डिंग ये, उसके डिमांड के अकॉर्डिंग ये चेंजेस नहीं करते। A complete close system is rare. जो कंप्लीट क्लोज system मिलना बहुत रेयर होता है कि कोई ऐसा नहीं है जो ये कहे कि हाँ मेरे पास ये चार technology है इन्हीं पे मैं काम करूंगा। कोई ऐसा नहीं है जो आगे ना बढ़ना चाहे, इन्हें चेंज ना करना चाहे, क्योंकि उससे पता है अगर इन चार की डिमांड अभी है, हो सकता है दस दिन बाद इनकी डिमांड ना हो, कोई नई लैंग्वेज आ जाए तो उसे वो सीखनी पड़ेगी। कोई नहीं कहेगा कि इन चार पे ही रहूंगा मैं, जिसने system बनाना है यही इसी लैंग्वेज से बनवाओ, नहीं बनाना तो मत बनाओ, चाहे उसको खाली बैठना पड़े। वो होते हैं क्लोज system. और जो कहे कि हाँ मैं नई लैंग्वेज सीख सकता हूँ, एक नहीं दस नई लैंग्वेज सीख सकता हूँ, बस उसे कस्टमर चाहिए, अपना बिजनेस जो है उसमें ग्रोथ चाहिए, उससे पता है कि ग्रोथ कैसे आएगी, जब वो एनवायरनमेंट के अकॉर्डिंग, यूजर के अकॉर्डिंग उसकी डिमांड्स को कंप्लीट करेगा तब उसकी ग्रोथ आएगी। तो मेनली यही थे types system के। स्टूडेंट्स, अगर इस वीडियो को समझने में आपको कोई भी प्रॉब्लम आई है या कोई डाउट आता है देन आप हमें कमेंट कर सकते हैं। Thanks for watching my video.